हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आकाश और आप देख रहे हैं Akash Lecture Online. दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं अध्याय चार, rasaynik aabandh एवं आणविक संरचना। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे सहसंयोजक बंध एवं उसके यौगिक। तो हमें पढ़ना है सहसंयोजक बंध। सबसे पहले हम इस वर्ड का मीनिंग हमें पता होना चाहिए, सहसंयोजक। सहसंयोजक मतलब साझा होता है। सहसंयोजक मतलब क्या होता है? साझा। संयोजक का मतलब नहीं है, सह मीन्स क्या होता है? साझा। सह मीन्स साझा होता है और बंध मतलब साझे से बंधा बंध। तो हम इसकी डेफिनेशन जान लें कि जो सहसंयोजक बंध होता है वो दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन के समान साझे से बनता है। इलेक्ट्रॉन के समान साझे से बनता है, वह बंध सहसंयोजक बंध कहलाता है। मैंने बताया है कि जो सह होता है उसका मीनिंग होता है साझा, ठीक है। इसके बाद जो इसकी खोज है वो लुइस के द्वारा की गई। यह दिशात्मक प्रकृति का होता है। आपने आयनिक बंध पढ़ा, वो कैसा था? आदिशात्मक प्रकृति का, लेकिन एक ऐसा है दिशात्मक प्रकृति का होता है। इसके बाद यह धातुओं नहीं सॉरी यह अधातुओं के मध्य बनता है, अर्थात पी ब्लॉक के मध्य बनता है। जो आपने आयनिक पढ़ा था उसमें आपने पढ़ा था कि धातुओं के मध्य बनता है। बंध बनने के बाद दोनों परमाणु अपना अष्टक पूर्ण कर लेते हैं, ओके। इसके बाद जो सहसंयोजक बंध होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला एकल, दूसरा द्वि, तीसरा त्रि। तीन प्रकार के बंध होते हैं, एकल सहसंयोजक, द्वि सहसंयोजक और त्रिसहसंयोजक। सबसे पहले हम एकल सहसंयोजक बंध के बारे में हम जान लें। तो एकल सहसंयोजक बंध कब बनता है? जब दो परमाणु एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं। कब बनता है एकल सहसंयोजक बंध? जब दो परमाणु एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं तब यह एकल सहसंयोजक बंध बनता है। परिभाषा पढ़ लेते हैं कि जब दो परमाणुओं के बीच एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझा होता है। एक जोड़ा मतलब एक, मान के चलो एच टू है, क्या है? एच टू। एक एच का एक इलेक्ट्रॉन और एक एच का एक इलेक्ट्रॉन, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन है? दो। या हम कह सकते हैं कि दो परमाणुओं के मध्य एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा साझा होता है, ठीक है, बात एक ही है। तब एकल सहसंयोजक बंध बनता है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन अणु एच टू में दोनों एच परमाणु के बीच साझेदारी में भाग लेने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या दो या एक जोड़ा होती है, अतः इनके बीच एकल सहसंयोजक बंध बनता है।
इसके बाद द्विसहसंयोजक बंध। तो द्विसहसंयोजक बंध का मीनिंग है दो सहसंयोजक बंध बनना। द्विसहसंयोजक बंधन का मीनिंग क्या है कि दो सहसंयोजक बंध बनना। एक बंध में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? दो। एक बंध में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। सामान्यतः एक बंध में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दो बंध बनेंगे तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? चार, या हम कह सकते हैं दो इलेक्ट्रॉन के जोड़े। तो इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी कि जब दो परमाणुओं के मध्य दो जोड़े इलेक्ट्रॉन साझे होते हैं तब वह बंध बनता है, या जब दो परमाणुओं के बीच चार इलेक्ट्रॉन का साझा होता है तब वह बंध बनता है। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल लिया हमने ऑक्सीजन अणु का बनना। ऑक्सीजन अणु का बनना, जैसे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के बाह्य कोश में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक दो तीन दो पाँच और एक छः। यहाँ पे एक बार दो के बाद तीन चार पाँच और छः। तो ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक है वो आठ होता है, इसके बाह्य कोश में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए यह समूह सोलह का तत्व है। तो इसे दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तो इसको भी दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये दोनों के लिए दो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये क्या कर लेते हैं? साझा, और साझा करके दोनों अपना अष्टक पूर्ण कर लेते हैं। इसके बाद हम बात कर लें त्रिक सहसंयोजक बंध की। त्रिक सहसंयोजक बंध मतलब कि तीन सहसंयोजक बंध। त्रिक सहसंयोजक बंध का मतलब क्या है? तीन सहसंयोजक बंध। तो हम शुरू करें। तो इसकी परिभाषा क्या होगी कि जब दो परमाणुओं के बीच तीन इलेक्ट्रॉन जोड़े का साझा होता है या दो परमाणुओं के बीच छह इलेक्ट्रॉन का साझा होता है तब यह बंध बनता है। उदाहरण के लिए है नाइट्रोजन अणु। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बंध, दो बंध और तीन बंध। ठीक है, तीन बंध है यहाँ पे नाइट्रोजन में। ओके, तो एक कौन सा बंध बना? त्रिक सहसंयोजक बंध कहलाता है। इसके बाद आप एक बार, इसके बाद हम पढ़ रहे हैं सहसंयोजक यौगिक के गुण। तो सहसंयोजक यौगिकों के गुण, सबसे पहले सहसंयोजक यौगिक क्या है? तो जैसे आपने पढ़ा था कि आयनिक बंध से बना यौगिक आयनिक यौगिक कहलाता है, इसी प्रकार सहसंयोजक बंध से बना यौगिक सहसंयोजक यौगिक कहलाता है। इसकी परिभाषा क्या है, इसमें क्या दी है कि दो परमाणु के बीच इलेक्ट्रॉन की साझेदारी के फलस्वरूप बने रासायनिक यौगिक की यौगिक को, सॉरी यहाँ पे क्या है, यौगिक को सहसंयोजक यौगिक कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो सहसंयोजक यौगिक हैं उसके गुण निम्नलिखित हैं।
पहला, जो सहसंयोजक यौगिक होते हैं वो अधिकतर सामान्य अवस्था में गैस या द्रव या बाष्पशील ठोस होते हैं। बाष्पशील ठोस का मीनिंग क्या है? ये जल्दी वाष्पित हो जाते हैं। बाष्पशील ठोस का मीनिंग क्या है? ये जल्दी वाष्पित हो जाते हैं। सहसंयोजक यौगिकों के गलनांक और क्वथनांक निम्न होते हैं। इसके बाद सहसंयोजक यौगिक जल में प्रायः अविलेय परंतु कार्बनिक यौगिकों में विलेय होते हैं। आपको मैंने एक कंसेप्ट पढ़ाया था कि समान समान विलेय होते हैं। इसी प्रकार जो सामान्यतः सहसंयोजक यौगिक हैं वो जल में अविलेय लेकिन कार्बनिक विलायकों में विलेय होते हैं। सहसंयोजक यौगिक द्रवित अवस्था में विद्युत के कुचालक होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये विलयन अवस्था में भी आयन उत्पन्न नहीं करते। अब बात है इसके एक एच सी एल है और एक एन एच थ्री। ए विलयन या गलित अवस्था में विद्युत के चालक होते हैं। नेक्स्ट बात आता है दिशात्मक प्रवृत्ति। तो दिशात्मक प्रवृत्ति जैसे हमने कहा एच टू, एच टू का हमने एक एग्जाम्पल लिया, ठीक है। तो इसमें एक दिशा है, क्या है? एक दिशा, एक ही बंध है तो इसमें क्या है? एक दिशा। तो जो बंध बनता है ये दिशात्मक प्रकृति का होता है। जैसे मैंने एक लिया एन ए प्लस, प्लस समझ लेना, एन ए प्लस और सी एल माइनस, तो इसमें कोई भी दिशा नहीं है, इसलिए जो आयनिक बंध होता है वो आदिशात्मक होता है, जबकि जो सहसंयोजक बंध है वो दिशात्मक प्रवृत्ति का होता है। इसके बाद ये एक निश्चित ज्यामिति रखते हैं। क्यों रखते हैं? क्योंकि इसके जो बंध है उसमें दिशा होती है। इसके बाद है आणविक क्रिया, मतलब जो परमाणु हैं, परमाणु जोड़ जोड़ के अणु बनाते हैं, ठीक है, या हम कह सकते हैं कि अणु जो आणविक क्रिया है वो सहसंयोजक आणविक क्रिया कहते हैं, अतः जो क्रिया अणुओं के मध्य होती है, ठीक है, जो सहसंयोजक यौगिक रहते हैं उनके अणु रहते हैं, उनकी अणुओं के मध्य क्रिया होती रहती है, ठीक है। उसके बाद समवायता, तो सहसंयोजक यौगिकों के अणु दिशात्मक बंध रखते हैं, जिसके कारण इनमें समवायिता पाए जाने की संभावना होती है, ठीक है। दोस्तों आज के लिए ही इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो।